अस्सलाम वालेकुम आज हमें मैथमेटिक्स में Exercise 6A का क्वेश्चन नंबर टू करना है, जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन हमने पहले डिस्कस किया है। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है? Answer the following in yes or no. क्या कहता है कि हमें आंसर देना है यस और नो में, लेकिन करना क्या है, हमें फर्स्ट पार्ट हमारे पास दिया है forty eight is a multiple of three. हमें चेक करना है क्या 48 जो है वो थ्री का मल्टीपल, वो थ्री का मल्टीपल है या नहीं। तो अगर 48 मल्टीपल है थ्री का तो हम आंसर देंगे यस, अगर 48 मल्टीपल नहीं है थ्री का तो हम आंसर देंगे नो। अब हम चेक कैसे करें कि क्या 48 जो है वो मल्टीपल है थ्री का या नहीं है। तो चेक कैसे करें, हम क्या करेंगे, हम डिवाइड करेंगे। तो जब हम 48 को डिवाइड करेंगे किसके साथ, थ्री के साथ, ठीक है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट डिजिट को देखते हैं। तो अब ये थ्री से बड़ा है तो पहले डिजिट को ही हम देखें तो थ्री वन ज़ार थ्री, ठीक है। तो फोर माइनस थ्री वन, अब वन तो होगा नहीं, क्या होगा, एट नीचे लाएंगे, ठीक है। तो थ्री सिक्स ज़ार एटीन होता है, ठीक है। अब एटीन माइनस एटीन ज़ीरो, अब रिमाइंडर ज़ीरो बचा तो that means forty eight जो है वो एग्जैक्टली डिवाइड होता है थ्री से। तो जो नंबर एग्जैक्टली डिवाइड होगा, ठीक है, तो उसको हम मल्टीपल कह सकते हैं उस नंबर का, ठीक है। जैसे 48 है तो 48 अगर एग्जैक्टली डिवाइड हो गया थ्री से तो हम कह सकते हैं कि 48 जो है वो मल्टीपल है थ्री का, ठीक है। तो रिमाइंडर ज़ीरो बचा, that means 48 जो है वो मल्टीपल है थ्री का। तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे आंसर यस, ठीक है। उसके बाद सेकंड पार्ट है 72 is a multiple of six. अब 72 मल्टीपल है सिक्स का या नहीं है, ये हमें चेक करना है। तो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। अगर एग्जैक्टली डिवाइड हो गया तो हम कह सकते हैं 72 जो है सिक्स का मल्टीपल है, तो अदरवाइज नहीं है। तो चेक करो, 72 किसके साथ, सिक्स के साथ, ठीक है। सिक्स वन ज़ार कितना होता है, six, seven minus six one, ठीक है, वन तो होगा नहीं, टू नीचे आएगा, सिक्स टू ज़ार twelve, twelve minus twelve zero, ठीक है। रिमाइंडर ज़ीरो बचा, एग्जैक्टली डिविजिबल हो गया, तो हम कह सकते हैं सेवेंटी टू मल्टीपल है सिक्स का। तो क्या लिखेंगे आंसर, यस, ठीक है। उसके बाद थर्ड पार्ट है ninety six is a multiple of six. फिर से चेक करेंगे क्या नाइन्टी सिक्स एग्जैक्टली डिविजिबल होगा या नहीं होगा। तो चेक करें नाइन्टी सिक्स किसके साथ, सिक्स से, तो सिक्स वन ज़ार सिक्स, नाइन माइनस सिक्स थ्री, सिक्स नीचे आएगा, ठीक है। सिक्स सिक्स ज़ार thirty six, thirty six minus thirty six zero, six minus six zero, three minus three zero, ठीक है। तो एग्जैक्टली डिविजिबल है, that means ninety six जो है वो मल्टीपल है सिक्स का, तो क्या लिखेंगे, यस, ठीक है। उसके बाद डी पार्ट है thirty eight is a multiple of four. फिर से चेक करो, थर्टी एट फोर के साथ। तो अब फोर से थ्री तो होगा नहीं, क्यों? क्योंकि थ्री छोटा है फोर से। तो क्या करेंगे, दो डिजिट को देखेंगे। तो फोर नाइन ज़ार होता है थर्टी सिक्स, ठीक है, eight minus six two, three minus three zero. तो रिमाइंडर क्या बचा, टू बचा। अब रिमाइंडर टू बचा, that means thirty eight exactly divisible नहीं होता है फोर से। तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि थर्टी एट जो है वो फोर का multiple नहीं है। क्यों? क्योंकि रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, थर्टी एट जो है वो एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं हुआ। तो क्या लिखेंगे आंसर, नो, कि थर्टी एट जो है वो multiple नहीं है फोर का, ठीक है। उसके बाद E part, seventy six is a multiple of eight, तो सेवेंटी सिक्स एट के साथ, ठीक है, तो एट सेवन तो होगा नहीं, क्यों, छोटा है, ठीक है, तो दोनों डिजिट को देखना पड़ेगा। तो एट नाइन ज़ार होता है सेवेंटी टू, ठीक है, सिक्स माइनस टू कितना हुआ, four, seven minus seven zero, ठीक है। फिर से रिमाइंडर फोर बचा, that means seventy six exactly divisible नहीं होता है एट से, तो हम कह सकते हैं कि सेवेंटी सिक्स जो है वो एट का multiple नहीं है, तो आंसर लिखेंगे नो, ठीक है। फिर last part, hundred is a multiple of five, तो चेक करें हंड्रेड फाइव के साथ, फाइव टू ज़ार टेन, ठीक है, टेन माइनस टेन ज़ीरो, ठीक है। अब यहाँ ज़ीरो नीचे आएगा तो यहाँ एक ज़ीरो हमें यहाँ देना पड़ेगा, ठीक है, या आप डायरेक्टली कर सकते हैं फाइव ट्वेंटी ज़ार हंड्रेड, ठीक है, वैसे भी हो सकता है। तो रिमाइंडर क्या बचा, ज़ीरो बचा। तो हम कह सकते हैं कि हंड्रेड जो है वो multiple है किसका, फाइव का, तो आंसर लिखेंगे यस, ठीक है, क्लियर। अब क्वेश्चन नंबर थ्री इसी एक्सरसाइज का, state whether the following are true और फॉल्स। अब हमें ट्रू और फॉल्स बताना है कि क्या ये ट्रू है या फॉल्स है। तो चेक करें क्या कह रहा है। फर्स्ट पार्ट कह रहा है कि two four six eight twelve are all multiple of four. कहता है कि ये सारे जो हैं ये multiple हैं फोर के, two four six eight twelve. अब multiple कैसे चेक करते हैं, तो अभी हमने लास्ट वाला क्वेश्चन किया कि अगर ये नंबर जो हमारे पास दिए हैं अगर ये इस नंबर से एग्जैक्टली डिविजिबल हुए तो हम कह सकते हैं कि ये multiple हैं इसके, अगर एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं हुए तो हम कह सकते हैं कि ये multiple नहीं है इस नंबर के, ठीक है। तो चेक करें, सबसे पहले टू है, तो क्या टू जो है वो फोर से डिवाइड होगा?
हो ही नहीं सकता, है ना। फिर टू की जगह हम किसको चेक करें, फोर को चेक करें तो फोर वन ज़ार फोर हो जाएगा, ठीक है। सिक्स को चेक करें, फोर वन ज़ार four, six minus four two, होता ही नहीं है। तो सारे की बात कर रहा है वो, are all multiple of four. कुछ तो हो रहे हैं, जैसे फोर हो रहा है, एट होगा, ट्वेल्व होगा, लेकिन टू और सिक्स नहीं हो रहा है। तो सारे नहीं हैं मल्टीपल, कुछ तो हैं लेकिन सारे नहीं हैं। तो हम आंसर क्या लिखेंगे, फॉल्स। तो हम आंसर क्या लिखेंगे, फॉल्स, कि ये मल्टीपल, सारे मल्टीपल इसके फोर के नहीं है, ठीक है। वैसे हमारे पास बी पार्ट जो है, तो बी पार्ट में हमारे पास दिया है three six nine twelve fifteen are all multiple of three. कहता है कि ये सारे मल्टीपल हैं थ्री के, ठीक है। तो चेक करें, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। तो एग्जैक्टली डिविजिबल हो रहे हैं सारे। तो हम क्या कहेंगे कि ये सारे जो हैं ये मल्टीपल हैं इसके, तो हम आंसर लिखेंगे ट्रू, ठीक है। फिर C part, one is a multiple of every number, ठीक है। क्या कहता है कि वन जो है वो मल्टीपल है हर एक नंबर का। तो यहाँ पे ज़्यादातर बच्चे गलती कर देते हैं। क्या गलती होती है कि यहाँ पे बच्चे ट्रू लिख देते हैं। क्यों? वो सोचते हैं कि वन जो है मल्टीपल है हर एक नंबर का। तो वन जो है वो मल्टीपल नहीं होता है हर एक नंबर का, बल्कि हर एक नंबर जो है वो वन का मल्टीपल होता है, ठीक है। कैसे? अगर वन जो है वो मल्टीपल होगा हर एक नंबर का, तो that means हर एक नंबर से वन डिवाइड होना चाहिए। तो क्या ट्वेल्व से वन डिवाइड होगा? नहीं होगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा फिर? फॉल्स। क्यों? क्योंकि वन जो है वो मल्टीपल नहीं है हर एक नंबर का, बल्कि हर एक नंबर जो है वो मल्टीपल है वन का। तो अगर ऐसे लिखें हम कि every number is a multiple of one, तो तब क्या होगा कि हर एक नंबर जो है वो मल्टीपल होगा वन का। तो कुछ इस तरीके से कि वन से हम किसी भी नंबर को डिवाइड करें तो होगा, जैसे टेन को करें तो वन टेन ज़ा टेन, ठीक है, ट्वेल्व को करें तो वन ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, किसी भी किसी भी नंबर को करें, फिफ्टी फोर को करें तो वन फिफ्टी फोर ज़ार फिफ्टी फोर, तो तब जाके ट्रू होता। कब? कि अगर ऐसा लिखा होता every number is a multiple of one, लेकिन यहाँ पे क्या दिया है, one is a multiple of every number. One is a multiple of every number का मतलब कि वन जो है वो हर एक नंबर से डिवाइड होगा, तो हर एक नंबर से वन डिवाइड होगा ही नहीं, ठीक है, किसी से नहीं होगा। तो सिर्फ वन वन और वन तो वन से हो जाएगा, बाकी किसी का किसी से होगा ही नहीं, तो ये फॉल्स है, ठीक है। अब लास्ट पार्ट क्या है, five is a multiple of twenty five, ठीक है, फाइव जो है वो मल्टीपल है ट्वेंटी फाइव का।
अब करना क्या है? फाइव को चेक करना है, क्या वो ट्वेंटी फाइव से डिवाइड होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो फाइव को चेक करें, क्या ट्वेंटी फाइव से होगा? नहीं होगा, तो क्या लिखें? फॉल्स लिखें, ठीक है। तो कहीं पे क्या होता है कि यहाँ पे गल, बच्चे जो है गलतियाँ कर देते हैं कि वो क्या करते हैं, वो जैसे यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, वो वो ट्वेंटी फाइव को ही चेक करने बैठ जाएँगे फाइव से, तो फाइव फाइव हज़ार ट्वेंटी फाइव, तो रिमाइंडर ज़ीरो, वो कहेंगे कि सर ये तो एग्जैक्टली डिविजिबल हो गया, तो that mean true है। हमें करना क्या, हमें फाइव को चेक करना है, क्या फाइव डिवाइड होगा ट्वेंटी फाइव से, ठीक है। जिस नंबर का बता रहा है कि वो मल्टीपल है उसी को चेक करना है, ठीक है। जैसे अगर इस तरीके से लिखा हो कि forty eight is a multiple of eight, ठीक है, फोर्टी एट जो है वो मल्टीपल है एट का, तो बताओ ट्रू है फॉल्स है? किसको चेक करेंगे, फोर्टी एट को या एट को? फोर्टी एट को। क्यों? क्योंकि फोर्टी एट का बता रहा है, क्या फोर्टी एट मल्टीपल है एट का, तो किसको चेक करेंगे? फोर्टी एट को, ठीक है। तो एट सिक्स आर फोर्टी एट, ठीक है, तो that means forty eight divide ये मल्टीपल है एट का, ठीक है। अब इसी को उल्टा करें, eight is a multiple of forty eight, तो किसको चेक करेंगे? एट को चेक करेंगे। अब इसी को उल्टा करें कि eight is a multiple of forty eight, ठीक है, तो किसको चेक करें? एट को चेक करेंगे। क्यों? क्योंकि एट का बता रहा है कि एट is a multiple, तो एट अगर मल्टीपल है तो किसको चेक करना पड़ेगा? एट को। तो क्या एट फोर्टी एट से होगा? नहीं होगा एग्जैक्ट, ठीक है। तो क्या होगा इसमें ये फॉल्स है, ठीक है। तो जिस नंबर का बता रहा है कि eight is a multiple, that means eight को चेक करना है, five is a multiple, that means five को चेक करना है। तो इस कंफ्यूजन को दूर करना है हमें कि चेक किस नंबर को करना है, जिस नंबर का बता रहा है मल्टीपल है तो उस नंबर को हमें चेक करना है, क्या वो नंबर एग्जैक्टली डिविजिबल होता है या नहीं होता है उस नंबर से, ठीक है। तो ये था हमारा आज का मैथ का टॉपिक। Thank you.